करीना कपूर ने हाल ही में अपनी प्रेगनेंसी बाइबल नाम की बुक लॉन्च की। इस किताब का नाम ये इसलिए लिखा गया है क्योंकि इस किताब में प्रेगनेंसी को लेकर हर एक पहलू के बारे में करीना कपूर ने बात की है। ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जिसे शर्म के कारण छोड़ा गया हो या किसी भी कारण से छोड़ा गया हो, हर बात एकदम सच्चाई से लिखी गई है। करण जौहर के साथ Live सेशन पर आकर करीना कपूर ने इस बुक को लॉन्च किया है। इसी दौरान करण जौहर ने करीना कपूर से उनकी सेक्स ड्राइव के बारे में पूछा कि प्रेगनेंसी के कारण उनके और सैफ के रिश्ते किस तरीके से इफेक्ट हुए, सेक्स कितनी बार होता था। करण जौहर ने पूछा कि तुमने खुद ने बताया कि किस तरह से प्रेगनेंसी के कारण तुम्हारी सेक्स ड्राइव इफेक्ट हुई, तो ऐसे में सैफ और तुमने कैसे मैनेज किया रिश्ते को? तो करीना कपूर कहती है कि ये सिर्फ और सिर्फ सैफ के सपोर्ट के कारण ही हुआ। मेरे पति पूरी प्रेगनेंसी के टाइम पर मेरे लिए काफ़ी सपोर्टिव रहे, वो समझते हैं फिजिकल चेंजेस, मूड स्विंग्स और कैसा एक औरत को फील होता है। करीना कपूर ने कहा कि मेरे साथ भी ये सब हुआ, कभी मुझे लगता था कि मैं बहुत ब्यूटीफुल हूँ, मैं बहुत सेक्सी लग रही हूँ, लेकिन कभी मुझे लगता था कि मेरा ये क्या हो गया है, मैं ये क्या हो गई हूँ। तब सैफ मुझे कहते थे तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो, और उसके इन शब्दों से मेरा मूड बहुत अच्छा हो जाता था। करीना कपूर ने बताया कि कैसे पाँचवें छठे महीने के बाद करीना थोड़ा थका हुआ महसूस करने लगी, कई बार बिस्तर से उठ नहीं पाती थी, लेकिन सैफ हमेशा सपोर्टिव रहे। करीना कहती है कि कभी भी इस तरह का प्रेशर पति की तरफ से पत्नी पर नहीं होना चाहिए कि ये तो हमारी रेगुलर लाइफ है, इसीलिए हमें सेक्स उसी तरीके से होना चाहिए। अगर प्रेगनेंसी के दौरान भी पति पत्नी को नहीं समझ सकता है, उसकी स्थिति के बारे में नहीं समझ सकता है, तो फिर वो एक अच्छा बाप बनेगा कैसे? करीना ने कहा है कि इन सब के बारे में भी मैंने अपनी किताब में लिखा है, क्योंकि कई बार औरतें इस टॉपिक पर भी बात करने से डरती हैं, घबराती हैं। आपको बता दें कि ये वही किताब है जिसके ना सिर्फ नाम पर बवाल हुआ था, बल्कि इसी किताब से खुलासा हुआ कि करीना कपूर के छोटे बेटे का नाम, जिसका जेह नाम मीडिया में आया था, उसका पूरा नाम जहांगीर अली खान है।